दोस्तों, अच्छी आदतों का होना अपने आप में एक गिफ्ट की तरह है। आपकी अच्छी आदतें आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने में मदद करती हैं। सीधी सी बात है, आपकी अच्छी आदतें आपको पॉजिटिविटी से बढ़ने की इंस्पिरेशन देती हैं। वहीं अगर आप बुरी आदतों को अपनाते हैं तो आप खुद के जीवन को सक्सेस से बहुत दूर ले जाते हैं। अब सोचिए कि आप अपने काम को समय पर पूरे कॉन्फिडेंस के साथ करते हैं और आप अपने काम के साथ अपनी हेल्थ, अपने परिवार का भी ख्याल रखते हैं, तो वहीं आपके पड़ोसी अपने हर दिन को यूं ही मौज मस्ती के साथ गुजार देते हैं और स्मोकिंग और ड्रिंकिंग जैसी बुरी आदतों के साथ रहते हैं। हालांकि आप दोनों अपने जीवन में अपनी अपनी तरह से काम कर रहे हैं, लेकिन आप अच्छी आदतों के साथ अपने पड़ोसी से जल्दी और ज्यादा सक्सेसफुल हो सकते हैं और खुद को एक इंपॉर्टेंट इंसान के रूप में देख सकते हैं, तो वहीं उसके सक्सेसफुल होने के चांसेस बहुत ही कम होंगे। इसी कॉन्सेप्ट को बहुत अच्छे से समझाने के लिए हम एक बेहतरीन किताब के बारे में बात करने वाले हैं, The High 5 Habit, जिसे Mel Robbins ने लिखा है। आपने बच्चों को देखा होगा, जब एक बच्चा कोई काम करता है और जब आप उस काम को देखकर उस बच्चे की बड़ाई करते हैं और उसे एक मामूली सा high five देते हैं, तो उससे वो बच्चा मोटिवेटेड हो जाता है और उस काम को और बेहतर तरीके से करने की कोशिश करता है। मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि एक छोटा सा high five उस बच्चे के लिए कितना ज्यादा जरूरी होता है। ठीक इसी तरह एक high five आपके जीवन में भी बेहतर बदलाव ला सकता है। इस किताब में हम high five habit को अपनाने के तरीके के बारे में जानने वाले हैं, जिसके बाद आपको पता चलेगा कि आप अपने जीवन को सबसे इंपॉर्टेंट इंसान के रूप में कैसे जीना शुरू कर सकते हैं। High 5 Habit सुनने में काफी आसान है, लेकिन इस habit को अपनाकर आप बहुत ही अच्छे बदलाव महसूस कर सकते हैं। ऑथर ने ऐसे कई लोगों के बारे में भी बताया है जिन्होंने इस habit को अपनाया और अपने जीवन में बेहतर रिजल्ट हासिल किए। किताब के जरिए आप अपने आप पर भरोसा करना सीख सकते हैं और इसे एक habit की तरह अपना सकते हैं, जिससे आप उस कॉन्फिडेंस के साथ काम कर सकते हैं जो आपके गोल्स और सपनों को पूरा कर सकता है। किताब में बताई गई habit एक आसान लेकिन मजबूत टूल है जो आपके आउटलुक, आपके माइंडसेट और आपके बिहेवियर को बदलता है। इसलिए हंसने और सीखने के लिए तैयार रहें, क्योंकि आप तुरंत अपने कॉन्फिडेंस, खुशी और रिजल्ट को बढ़ावा देने के लिए कदम उठा सकते हैं। किताब को अच्छे से समझने के लिए हम इस किताब को आठ चैप्टर्स में डिस्कस करने जा रहे हैं और इससे पहले कि आप इस वीडियो में खो जाएं, इमीडिएटली इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को भी लाइक कर दें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं। सबसे पहले जानें कि आप एक high five लाइफ को डिजर्व करते हैं। अगर आप अपने जीवन में ज्यादा सेलिब्रेशन, वैलिडेशन, लव, एक्सेप्टेंस और ऑप्टिमिज्म चाहते हैं तो उन चीजों को अपने आप को देने की प्रैक्टिस करें। सीधे शब्दों में कहें तो ये आपके साथ शुरू होता है। अगर आप खुद अपने सपनों के लिए खुश नहीं होंगे तो आपके अलावा और कौन आपके लिए खुश नहीं होगा। अगर आप खुद को शीशे में नहीं देख सकते हैं और किसी को प्यार करने लायक नहीं देख सकते हैं तो कोई और क्यों देखेगा और कोई और आपसे प्यार क्यों करेगा। और हर किसी के बारे में बात करते हुए जब आप सीखते हैं कि खुद से प्यार और खुद को सपोर्ट कैसे करें, तो ये आपके जीवन में हर रिश्ते की मदद करता है। जब आप खुद का सेलिब्रेशन मना सकते हैं तो ये आपको दूसरों के लिए जोर से खुश करने में मदद करता है। फिर चाहे वो आपके दोस्त हों, आपके सपोर्टर हों, आपका परिवार हो, आपके पड़ोसी हों या आपके पार्टनर ही क्यों ना हों।
ऐसा इसलिए है क्योंकि खुद के साथ आपका रिश्ता जीवन में आपके हर रिश्ते की नींव है। मतलब आप खुद के साथ जैसा रिश्ता रखते हैं, ठीक वैसा ही रिश्ता आप दूसरों के साथ बनाते हैं। आप खुश तब तक नहीं होते हैं जब तक आप अपने गोल को हासिल कर लेते हैं, बल्कि आप खुश होने के लायक हैं, जैसे कि आप हैं, जहां आप हैं और जहां आप अभी आज से शुरू हो रहे हैं। आप ना सिर्फ इसके लायक हैं, साथ ही आपको इसकी जरूरत भी है। ये आपकी सबसे प्राइमल इमोशनल जरूरतों को पूरा करता है, जिसे आपके अकॉर्डिंग देखा जाना, सुना जाना और स्वीकार किया जाना चाहिए। इससे भी ज्यादा बात की जाए तो रिसर्च के आधार पर आप तब कामयाब होते हैं जब आप इस तरह का सपोर्ट हासिल करते हैं। कुल मिलाकर सीधे शब्दों में कहें तो इंसेंटिव महसूस करना, भरोसा करना, सेलिब्रेट करना इस प्लेनेट पर मौजूद सबसे इंस्पायरिंग ताकतें हैं जिनके जरिए आप वो सब कुछ हासिल कर सकते हैं जो आप अपने जीवन में हासिल करना चाहते हैं। अब सवाल ये बनता है कि ये आखिर कैसे हासिल किया जा सकता है। तो इसका जवाब बहुत ही आसान है। जब आप high five habit को एक daily habit बनाते हैं तो आप सेल्फ लव और सेल्फ एक्सेप्टेंस के सीक्रेट को आसानी से ढूंढ सकते हैं। ये खुद को हाई करने के बारे में एक और अजीब हिस्सा है जिसके जरिए आप बाहरी चीजों को देखने की बजाय अपने अंदर की शक्ति को महसूस करने लगते हैं। मतलब आप उस इंसान और वो सब कुछ जो आपके जीवन का रिप्रेजेंटेशन करता है उसको जान लेते हैं। तो अब आप जब भी अपने आप को शीशे में देखते हैं तो ध्यान रखें कि आप शीशे में सिर्फ अपने फिजिकल सेल्फ को नहीं देख रहे हैं, बल्कि आप अपनी मौजूदगी को महसूस कर रहे हैं। जैसे एक पड़ोसी अपने सामने की खिड़की से आपकी ओर हाथ हिला रहा है, आप अपना हाथ उठाते हैं और चुपचाप अपने आप से कहते हैं, अरे आप, मुझे आपको देखना है, आपको ये मिल गया है। और जब आप रोज सुबह उठकर खुद को शीशे में देखते हुए अपनी मौजूदगी को महसूस करते हैं और उन्हें अपनी ग्रीटिंग्स देते हैं, तो ये सब आपके मूड, आपकी भावनाएं, आपकी इंस्पिरेशन, आपकी फ्लेक्सिबिलिटी और आपके आउटलुक पर एक बहुत बड़ा इंपैक्ट डालता है। तो बस आज से ही खुद की मौजूदगी को ग्रीट करने की शुरुआत करें और रोज सुबह ऐसा करते हुए इसे अपनी habit बनाएं। धीरे धीरे आप पॉजिटिव रिजल्ट्स को खुद महसूस कर सकते हैं। ये जानना जरूरी है, high five habit एक जेस्चर नहीं है, ये एक सेल्फ वेरिफिकेशन है। इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता है कि आप किस सिचुएशन में हैं। खुद को पहचानने और खुद की बढ़ाई करने के लिए कोई खास मौका नहीं होता। अगर आप बॉक्सर शॉर्ट्स, एक रेटी क्लोथिंग, अपने एक्सरसाइज गियर या अपने बर्थडे के सूट में खड़े हैं, तब भी शीशे के सामने जाकर खुद की मौजूदगी को महसूस करने की कोशिश करें। जब आपका हाथ शीशे को high five देता है तो आप देखना, सुनना और बढ़ाई महसूस करते हैं। इसके अलावा जैसे ही आपका हाथ उस शीशे से टकराता है, आपका मूड अकेली एक ऐसी चीज नहीं है जो बदल सकता है। इसके साथ ही आपका नजरिया भी बदल जाता है। ये आपको सोचने पर मजबूर करता है कि आज आप कौन सा बड़ा काम करना चाहते हैं या किस बड़े काम को आपको पूरा करना चाहिए। तो इस तकनीक का इस्तेमाल करने के लिए आप अभी जैसी भी सिचुएशन में हों, बस खड़े हो जाएं और शीशे में खुद को देखें।
फिर अपने इनर सेल्फ को महसूस करें और उससे पूछें कि आपको अपने जीवन में आगे बढ़ने के लिए क्या करना चाहिए। हालांकि आपने पहले भी अपने ज़रूरी कामों को पूरा करने के लिए एक टू डू लिस्ट बनाई होगी और अगर नहीं बनाई है तो जल्दी एक टू डू लिस्ट बनाएं और उसमें अपने उन सभी ज़रूरी कामों को शामिल करें जिसे आप पूरा करना चाहते हैं। फिर शीशे के सामने खड़ा होकर खुद से पूछें कि आपकी टू डू लिस्ट में शामिल किए गए कामों में से कौन सा काम सबसे ज़्यादा ज़रूरी है। ध्यान रखें, ऐसा करते हुए बिना मतलब के कामों पर फोकस करने से बचें, क्योंकि ऐसा करते समय अक्सर लोग हर किसी और बाकी सब कुछ पर ध्यान फोकस करना शुरू कर देते हैं, जिसकी वजह से एक काम को पूरा करना मुश्किल हो जाता है। इसलिए ऐसा करने के बजाय high five की प्रैक्टिस करें और सोचें कि आप अपने लिए क्या करना चाहते हैं। आज आप कैसे दिखना चाहते हैं, आप कौन बनना चाहते हैं, आपका एक पर्सनल प्रोजेक्ट क्या है जिस पर आपको अपने लिए ज्यादा काम करने की जरूरत है। शीशे के सामने खड़े होकर इन सभी सवालों को खुद से पूछें और जवाब आपको खुद के इनर सेल्फ से मिलेंगे। आप सोच भी नहीं सकते, लेकिन शीशे के सामने खड़े होकर ऐसे सवालों को पूछना आपकी सोच से भी ज्यादा पावरफुल हो सकता है। सीधे शब्दों में कहें तो खुद की ताकत को महसूस करना इस दुनिया की सबसे बड़ी ताकत है। हार्वर्ड बिजनेस स्कूल के हाल की रिसर्च में पाया गया है कि अपने काम पर एक पल मिरर करने से जॉब की परफॉर्मेंस में सुधार होता है, जिससे आपको ज्यादा इफेक्टिव होने में मदद मिलती है और आपको ज्यादा इंस्पायर्ड महसूस होता है। ये आपके गोल को हासिल करने में आपके कॉन्फिडेंस से लेकर ज्यादा प्रोडक्टिव बनाने तक सब कुछ इन्फ्लुएंस करता है। ये सब मिरर करने के एक मामूली पल से पॉसिबल होता है। तो अपने जीवन में सक्सेसफुल और प्रोडक्टिव बनने के लिए बस आज से ही ऐसा करने की शुरुआत करें। आप समझते हैं कि कैसे रिसर्च इसका सपोर्ट करता है। एक high five की मोटिवेशनल पावर को अच्छी तरह से डॉक्यूमेंटेड किया गया है। इसको अपने जीवन में हासिल करने के लिए वास्तव में तब तक इंतजार करें जब तक आप ये ना सुने कि रिसर्चर्स ने चुनौती से भरे कामों के सामने बच्चों को मोटिवेट करने के सबसे अच्छे तरीकों को पता लगाते समय high five के बारे में क्या खोज की है। इसका पता लगाने के लिए एक रिसर्च में स्कूल एज कैटेगरी के बच्चों को तीन ग्रुप में बांटा गया था और उन्हें कुछ मुश्किल काम को पूरा करने के लिए कहा गया था। फिर रिसर्चर्स ने उन्हें इंसेंटिव के तीन अलग अलग रूपों में से एक दिया। बच्चों को या तो अपनी स्पेशलिटी के लिए बढ़ाई की गई थी, जैसे कि आप बहुत स्मार्ट हैं और आप बहुत ब्रिलियंट हैं, या उन्हें बताया गया कि वो कड़ी मेहनत कर रहे हैं और उनकी कोशिश के लिए उनकी बढ़ाई की गई थी, जैसे कि आप वास्तव में डेडिकेटेड हैं, या उन्हें बस एक high five दिया गया था। High five लेना उनके लिए सबसे अच्छा मोटिवेशन था। जैसा कि हम अक्सर बच्चों को मोटिवेट करने के लिए करते हैं, उन्हें किसी भी काम को आगे बढ़ाने के लिए हम उन्हें एक high five देते हैं जिससे वो आगे बढ़ते हैं। रिसर्च में बताया गया, जिन बच्चों को बताया गया था कि वो स्मार्ट, ब्रिलियंट और स्किल्ड थे, वो कम से कम मोटिवेटेड थे और उन्हें कम से कम मजा आया था। जबकि जिन बच्चों की उनकी कोशिशों के लिए बढ़ाई की गई थी, उन्होंने ज्यादा खुशी महसूस की और मजबूती के हाई लेवल की परफॉर्मेंस दी। लेकिन जिन बच्चों को एक मामूली high five मिला था, उन्होंने खुद के बारे में और अपनी कोशिशों के बारे में सबसे पॉजिटिव महसूस किया और वो गलतियां करने के बावजूद सबसे लंबे समय तक मजबूती से चलते रहे।
जिससे वास्तव में रिजल्ट इतने क्लियर थे कि रिसर्चर्स ने इस रिसर्च को high five मोटिव का टाइटल दिया। इसे साइकोलॉजी में एकेडमिक जर्नल फ्रंटियर में पब्लिश किया गया। इसका सीधा मतलब ये हुआ कि एक छोटा सा high five आपके रिजल्ट को पूरी तरीके से बदल सकता है और आपको आगे बढ़ने के लिए काफी ज्यादा मोटिवेट कर सकता है। अगर आप ध्यान दें तो आपने महसूस किया होगा कि जब भी आप अपने बच्चों को high five देते हैं तो वो उस काम को और मजबूती से करने लगते हैं। ठीक इसी तरह आप भी अपने रिजल्ट को बेहतर बनाने के लिए खुद को high five दे सकते हैं और अपने जीवन में आगे बढ़ने की शुरुआत कर सकते हैं। तो चलिए फिर अब समझते हैं high five, कॉन्फिडेंस और एक चैंपियन को कैसे बिल्ड करें। एक high five आपको अपने आप में और जीवन में जीतने की आपकी एबिलिटी में भरोसा करने में मदद करता है। यूसी बर्कले के रिसर्चर्स ने एनबीए खिलाड़ियों की सक्सेस की आदतों के बारे में पता लगाने के लिए स्टडी की थी, जिसका पता लगाने के लिए एक सीजन की शुरुआत में उन्होंने रिकॉर्ड किया कि कितनी बार खिलाड़ियों ने एक दूसरे को high five और एनकरेजमेंट के दूसरे सिग्नल दिए, जैसे फिस्ट बम्प। सीजन की शुरुआत में एक गेम के समय high five के नंबर का इस्तेमाल करते हुए रिसर्चर्स ने भविष्यवाणी की कि सीजन के आखिर में कौन सी टीमों के पास सबसे अच्छे रिकॉर्ड्स होंगे। सबसे बेहतरीन एनबीए टीमें जिन्होंने चैंपियनशिप में जगह बनाई वो वो थीं जिन्होंने सीजन की शुरुआत में सबसे ज्यादा high five दिए थे। अब सवाल ये बनता है कि एक मामूली high five पॉजिटिव रिजल्ट्स की इतनी अच्छी भविष्यवाणी कैसे कर सकता है? असल में सब कुछ आपके भरोसे पर आता है। जिन टीमों ने लगातार पांच पॉइंट्स लिए वो एक दूसरे को ऊपर उठाते रहे। फिजिकल टच कहता है, मुझे आपका सपोर्ट मिल गया है, चलो चलते हैं। हम सभी के पास एक दूसरे का सपोर्ट मौजूद है। इसके साथ ही high five के बहुत सारे फायदे होते हैं। ये आपके एक बैड गेम को दूर करने में आपकी मदद करता है, ये आपके मूड को बढ़ाता है, ये कॉन्फिडेंस का इन्फ्यूजन करता है और आपको याद दिलाता है कि आप अभी भी जीत सकते हैं। High five देने वाली टीमों ने एक दूसरे पर और एक टीम के रूप में जीतने की अपनी एबिलिटी पर भरोसा किया और वो सभी इस तरीके से खेल रहे थे जैसे वो एक दूसरे पर बहुत भरोसा करते हैं। उनके जरिए शेयर की गई भरोसे की शक्ति ने उन्हें चैंपियन बना दिया। इसके अलावा जिन लोगों ने बिल्कुल भी high five का इस्तेमाल नहीं किया था और एक दूसरे को सपोर्ट नहीं किया था, वो लोग बुरे तरीके से हार गए। इसके साथ ही उन लोगों ने सेल्फ होकर खेला, जिसकी वजह से उनका रिकॉर्ड सबसे खराब रहा। यहाँ तक कि अगर एक टीम के पास अच्छे खिलाड़ी हैं तो ये सिर्फ काफी नहीं होता है। जब आप प्रैक्टिस के हर पल में पूरे सीजन के दौरान और चैंपियनशिप जीतने के हक से high five करते हैं तो ये आपके लिए सेलिब्रेशन और प्रमोशन का कल्चर बनाता है। ये आपको सेल्फलेस रूप से अपना सब कुछ देने के लिए इंस्पायर करता है। ये वो भावना है जिसकी आपको जरूरत है और आप अपने साथ उस पार्टनरशिप को बना सकते हैं। इसका फायदा उठाने के लिए इस भावना को महसूस करने की शुरुआत करें। अब ये समझें कि काइंड होना भी बहुत जरूरी है। जब रिसर्चर्स उन सभी चीजों का रिसर्च करते हैं जिन्हें आप अपने जीवन में बदल सकते हैं, जो आपके जीवन की क्वालिटी पर मीनिंगफुल इफेक्ट डालते हैं, तो आपको एक सबसे जरूरी बदलाव करने की जरूरत है।
ये बदलाव खुद की तरफ काइंड होने की habit को बनाना है। ब्रिटेन की यूनिवर्सिटी ऑफ हर्टफोर्डशायर के रिसर्चर्स ने खुशी और सेटिस्फैक्शन पैदा करने वाली चीजों पर रिसर्च किया। उन्होंने बिहेवियर और आदतों की एक पूरी चेन को देखा जो आप अपने जीवन को बेहतर बनाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें एक्सरसाइज करने से लेकर नई चीजों की कोशिश करने के लिए, अपने रिश्तों पर काम करने के लिए, दूसरों की तरफ दयालु होने के लिए, उन चीजों को करने के लिए जो आपके लिए मीनिंग की भावना लाते हैं, अपने गोल पर काम करने के लिए आप इसे नाम देते हैं। अपने जीवन में खुशियां और सेटिस्फैक्शन महसूस करने के लिए सबसे पहले खुद को एक्सेप्ट करें। मतलब आप अपने आप की तरफ कितने दयालु हैं और आपने खुद को खुश करने के लिए क्या किया, इसका आपकी खुशी पर सीधा और प्रोपोर्शनल इफेक्ट पड़ता है। सीधे शब्दों में कहें तो अपने आप की तरफ दयालु होने में आपके जीवन को पूरी तरह से बदलने की शक्ति है। फिर भी खुद को स्वीकार करना वो चीज बन चुकी है जिसके हम सबसे कम प्रैक्टिस करते हैं। यही वजह है कि आप हमेशा जैसे हैं उसे स्वीकार नहीं कर पाते और इसका असर हमें जिम में साफ-साफ देखने को मिलता है। आप खुद को स्वीकार करने के बजाय बदलने के लिए लगातार कोशिश करते रहते हैं। इसके बाद भी आप सोचते हैं कि आप अभी भी काफी नहीं कर रहे हैं या इसे सही से नहीं कर रहे हैं। यही कारण है कि अपने आप की तरफ दयालु होना वास्तव में मायने रखता है। इसकी शुरुआत करने के लिए आप जैसे हैं वैसे ही खुद को स्वीकार करें। जब आप ऐसा करना शुरू कर देते हैं तो आप अपने जीवन में खुशी और सेटिस्फैक्शन हासिल कर सकते हैं। अब समझने वाली बात यह है कि आप ऐसा क्यों नहीं करते हैं। हम में से किसी को भी ये नहीं सिखाया गया है कि आगे बढ़ने की शुरुआत कैसे करनी है, जबकि ये काफी आसान है। जिन लोगों के माता-पिता खुद पर हाश थे वो बदले में अपने बच्चों के लिए भी हाश होते हैं। सीधे शब्दों में कहें तो कुछ लोग एक ऐसे एनवायरनमेंट में बड़े हुए होते हैं जो खुद को कमजोर समझते हैं। यही वजह है जिससे जिन लोगों के आसपास का एनवायरनमेंट ऐसा रहता है वो अपने जीवन में आगे बढ़ नहीं पाते हैं। एग्जाम्पल के रूप में आप एक ऐसी माँ के साथ बड़े हो सकते हैं जिसने खुद का क्रिटिसिज्म किया या जो खुद के लिए समय निकालने के लिए दोषी महसूस करती थी, या एक पिता जिसने अपनी भावनाओं को कभी एक्सप्रेस नहीं किया और अपने सेल्फ वर्थ को इस आधार पर मापा कि उसने क्या कमाया और उसने घर के बाहर कैसी सक्सेस हासिल की। अगर आप अपने आप पर हार्श हैं तो इसका ये मतलब नहीं है कि आप अपने बच्चों के साथ भी ऐसा ही कर सकते हैं। ऐसा करके आप अपने बच्चों को कमजोर बनाते हैं, इसलिए ऐसा करने की बजाय उन्हें आगे बढ़ने के लिए एनकरेज करें। अगर आप एक बच्चे के रूप में इन सब चीजों से गुजर चुके हैं तो इस बात का ध्यान रखें कि आपके बच्चों को इसका सामना ना करना पड़े। हालांकि ऐसा करना एक बार में पॉसिबल नहीं होता है। कभी-कभी आप हार्श हो सकते हैं, लेकिन इसके बाद अपनी गलती को मानें और जब भी आप ऐसा करते हैं तो ध्यान रखें कि आपके माता-पिता ने वही दोहराया जो उनके साथ किया गया। यही कारण है कि आप अपने आप पर इतने हार्श हैं। एक बच्चे के रूप में आपका दिमाग आपके आसपास की हर चीज को एब्जॉर्ब करता है, तो चुनना आपको है कि आप अपने बच्चों को क्या सिखाना चाहते हैं। अगर आप उन्हें जीवन में आगे बढ़ने में मदद करना चाहते हैं तो उन्हें एक high five देकर आगे बढ़ने के लिए एनकरेज करें और उनकी कोशिशों के लिए उनकी बढ़ाई करें। ठीक ऐसा ही आप अपने साथ भी कर सकते हैं। अपनी कोशिशों के लिए भी खुद की बढ़ाई करें और पॉजिटिविटी के साथ आगे बढ़ें।
अब कुछ ऐसे सवालों के बारे में बात करते हैं जिन्हें अक्सर पूछा जाता है। मैं इसे कैसे शुरू करूं? किसी भी काम को शुरू करने से पहले ये सवाल अक्सर सभी के मन में आता है, जबकि शुरू करना बहुत ही आसान है। अगर बात की जाए high five habit को अपनाने की, तो हर सुबह इससे पहले कि आप अपने फोन को देखें या दुनिया भर की चीजों में अपने दिमाग को डालें, अपने रिफ्लेक्शन के साथ रहने के लिए एक पल लें। फिर जब आप उस बाथरूम को छोड़ते हैं तो लगभग हर पल दूसरे लोगों के बारे में होने वाला है। आप अपने फोन से भटक सकते हैं कि आपके काम पर क्या हो रहा है या बच्चों को क्या चाहिए, लेकिन ध्यान रखें कि high five habit आपके लिए हर सुबह एक पल है। इसमें दो आसान लेकिन पावरफुल स्टेप्स हैं। शीशे के सामने खड़े होकर बस एक सेकंड के लिए अपने आप के साथ रहें। जब आप तैयार महसूस करते हैं तो शीशे में खुद को high five दें। अब सवाल ये आता है कि high five किसी और को क्यों नहीं? जब आप दूसरे लोगों की एक्सेप्टेंस में अपनी कीमत को तलाशते हैं तो आप गलत शीशे में देख रहे हैं। सीधे शब्दों में कहें तो अगर आप खुद को पसंद नहीं करते हैं तो सोशल मीडिया पर एक मिलियन लाइक का कोई मतलब नहीं है। इसलिए दूसरों की पसंद को देखने की बजाय खुद को पसंद करना शुरू करें और खुद की बड़ाई खुद करने पर ध्यान दें। जब आप खुद की बड़ाई खुद करते हैं और खुद को पसंद करना शुरू कर देते हैं तो जाहिर सी बात है कि बाकी लोग भी आपको सच में पसंद करना शुरू कर देंगे। अब सवाल ये आता है कि कुछ इतना आसान क्यों काम करता है? कहने को तो इस habit को अपनाना बहुत ही आसान काम है और असल में इस habit को अपनाना सही मायने में काम भी करता है। ये आसान होगा ये सोचना ये सबसे बेवकूफ़ी वाली बात है, लेकिन इसमें एक सीक्रेट छुपा हुआ है। अब सोचिए, अगर high five habit को अपनाना इतना ज्यादा आसान है तो आप इसे कैसे करेंगे? ये टूल सिर्फ तभी काम करते हैं जब आप उनका इस्तेमाल करते हैं। आपके बिहेवियर में बदलाव सिर्फ तभी होता है जब आप बिहेवियर को दोहराते हैं। High five को अपनी एक नई habit बनाने के लिए रोज इस्तेमाल करें, क्योंकि ये आसान है और वास्तव में अच्छा लगता है। इसलिए हर एक दिन ऐसा करके आप खुद को साबित करेंगे कि आप एक चुनौती का सामना कर सकते हैं और सही मायने में ये आपके कॉन्फिडेंस को बढ़ाता है। बस इसे habit बनाने पर ध्यान दें। अब समझते हैं कि हमारा अगला स्टेप क्या है। एक high five सुबह। अब तक हमने high five habit के फायदे और high five habit को बनाने के तरीके के बारे में जाना। आपने जान लिया होगा कि high five habit को अपनाकर आप अपने जीवन में बेहतर रिजल्ट हासिल कर सकते हैं। जैसा कि हमने पहले जाना, high five habit को अपनी habit बनाने के लिए हर सुबह प्रैक्टिस करने की जरूरत है, क्योंकि high five habit सुबह का एक पल है। तो आइए अब जानते हैं कि high five सुबह की शुरुआत कैसे की जा सकती है। एक high five सुबह आसान वादों की तरह है जिसे आसानी से पूरा किया जा सकता है। हर एक वादा रिसर्च के जरिए से किताबों में शामिल किया गया है, जिसे करना बहुत ही आसान है। जब आप खुद से इन वादों को कर लेते हैं तो आपको अच्छे रिजल्ट्स मिलते हैं, जिससे आप खुशी और सेटिस्फैक्शन हासिल कर सकते हैं। ये तब शुरू होता है जब आपका अलार्म बजता है। अब बस high five habit को अपनी नई habit बनाने के लिए किताब में बताए गए इन स्टेप्स को फॉलो करें। अपने आप को सबसे पहले रखें, अलार्म बजने पर उठें, अपने आप को बताएं कि आपको क्या सुनने की जरूरत है। कहें, मैं ठीक हूं, मैं सेफ हूं, मैं खुद से प्यार करता हूं। अपने आप को एक गिफ्ट दें, अपना बिस्तर बनाएं, अपने आप को मनाएं, शीशे में खुद को देखकर high five दें, अपना ख्याल रखें, अपनी हेल्थ का ख्याल रखें और सुबह वर्कआउट जरूर करें।
एक high five सुबह वो है जिससे आपके दिन की शुरुआत होती है। ये वादे आपको अपनी टू डू लिस्ट, अपने फोन, सोशल मीडिया, काम के ईमेल, न्यूज में उथल पुथल, आपके परिवार की जरूरतों और आपके कंट्रोल के बाहर बाकी सब कुछ से पहले अपने आप को, अपनी जरूरतों, अपने गोल्स को प्रायोरिटी देने में मदद करते हैं। जब आप अपने आप से इन आसान वादों को पूरा करते हैं तो आप पहले आते हैं और हर सुबह के साथ आपके जीवन का हर दिन बेहतर होता जाता है। तो बस अपने जीवन में बेहतर बदलाव महसूस करने के लिए खुद से इन वादों को करें और एक high five habit के साथ अपने बेहतर जीवन की शुरुआत करें। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। तो आइए अब सीखे हुए लेसन्स को एक बार दोहरा लेते हैं। भरोसा करें कि आप high five जीवन को अपनाने के लायक हैं। शीशे के सामने खड़े होकर अपने इनर सेल्फ की मौजूदगी को महसूस करें। मोटिवेटेड महसूस करने के लिए खुद को एक high five दें, खुद की तरफ दयालु बने और आप जैसे हैं वैसे ही खुद को स्वीकार करें। खुद की बड़ाई करने के साथ अपने जीवन में आगे बढ़ें। High five habit को अपनी नई habit बनाएं। अपने जीवन में बेहतर बदलाव लाने के लिए high five habit को बनाने वाले वादों को पूरा करें। तो दोस्तों, हमने इस किताब से high five habit की शक्ति के बारे में जाना, जिस शक्ति का इस्तेमाल करके आप अपने जीवन में बेहतर से बेहतर बदलाव ला सकते हैं। ये बेहतर बदलाव आपके जीवन को ज्यादा सक्सेसफुल और प्रोडक्टिव बनाने में मदद करेंगे। अब अगर आप भी अपने जीवन में सक्सेसफुल होकर बड़े बदलाव लाना चाहते हैं तो किताब में बताई गई सभी जरूरी बातों का ध्यान रखें। Thank you दोस्तों, आई होप ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। आई होप आप इस किताब के सभी लेसन्स को अपनी लाइफ में अपनाकर आप अपनी लाइफ को और भी बेहतर बना पाएंगे। आप इस बुक को ऑर्डर करके और भी डिटेल में पढ़ सकते हैं। अगर आप हमारी समरीज को पढ़ना भी चाहते हैं तो आप हमारी वेबसाइट Readers Books Club dot com पर विजिट कर सकते हैं। अब आप हमारी सभी बुक समरीज को इंडिया के सभी मेजर ऑडियो प्लेटफॉर्म पर भी सुन सकते हैं। सभी का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। इसके साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब तो कर ही देना and hit the bell icon, ताकि सबसे पहले आप हमारी सारी नई वीडियोस को देख सकें। जल्दी मिलते हैं और भी बेहतरीन वीडियो के साथ। Thank you so much.